बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
आपको बताते हैं कि हनुमान जी को सिन्दूर अर्पित करने के नियम क्या हैं। देखिए, हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए और उनकी कृपा प्राप्त करने के लिए उन्हें मंगलवार को सिन्दूर अर्पित करना चाहिए। कब करना चाहिए? अगर मंगल जीवन में बाधा दे रहा हो या जीवन में कोई विशेष संकट हो, कोई बड़ा संकट आ गया हो और निकलने का रास्ता न मिल पा रहा हो, तो हनुमान जी को चमेली का तेल और सिन्दूर अर्पित करना चाहिए। चमेली के तेल में सिन्दूर मिला करके हनुमान जी को लगाया जाता है, लेपन किया जाता है। पुरुष हनुमान जी को सिन्दूर अर्पित भी कर सकते हैं और सिन्दूर उन्हें लगा भी सकते हैं, लेपन भी कर सकते हैं, लेकिन महिलाओं को सिन्दूर अर्पित नहीं करना चाहिए। महिलाएं सिन्दूर या तो किसी महिला को दे सकती हैं जिसके साथ उनके संबंध बहुत अच्छे हों, या अपने पति को दे सकती हैं कि लीजिए मुझे सिन्दूर लगा दीजिए। अन्य किसी को वो सिन्दूर नहीं दे सकती, अर्पित नहीं कर सकती। हनुमान जी को अगर पिता भी माना जाए तो भी महिलाएं उन्हें सिन्दूर अर्पित नहीं करेंगी। पूजा उपासना जितनी चाहे करें, उसमें कोई हर्ज नहीं है। अब आपको बताते हैं सिन्दूर के चमत्कारी प्रयोगों के बारे में। अगर बार-बार आपकी नौकरी छूट जाती हो या नौकरी बदलनी पड़ती हो, कहीं नौकरी करने गए, चार महीना की नौकरी छूट गई, या चार महीने में एडजस्टमेंट नहीं हुआ, नौकरी बदलनी पड़ी, ऐसा बार-बार होता हो तो सिन्दूर का कैसे प्रयोग करेंगे? किसी भी मंगलवार को हनुमान जी के चरणों का सिन्दूर ले आइए। हनुमान जी के मंदिर में जाइए, पुजारी से कहिए कि हनुमान जी के चरणों का सिन्दूर थोड़ा सा निकाल करके आपको कागज में दे दे, आप उसको ले आइए। और एक सफेद कागज पर, एक चौकोर सफेद कागज पर उसी सिन्दूर से स्वस्तिक बनाइए और इस कागज को बिना मोड़े हुए अपने पास रखिए। जहां काम करते हैं वहां रख लीजिए, अपने पर्स में रख लीजिए, अपने घर की दीवार पर चिपका लीजिए और इसके संपर्क में, इसके कांटेक्ट में बने रहिए। आप देखेंगे कि आपकी नौकरी से जुड़ी हुई जो समस्याएं हैं, आपकी नौकरी से जुड़ी हुई जो दिक्कतें हैं, वो दिक्कतें दूर हो जाएंगी।
अब कर्ज से मुक्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो सिंदूर का प्रयोग कैसे करेंगे? देखिए, चमेली के तेल में सिंदूर मिलाइए, चमेली का तेल ले आइए शुद्ध, उसमें सिंदूर मिलाइए। जितनी आपकी उम्र है उतने पीपल के पत्ते ले लें, हर पत्ते पर लिखें राम, और मंगलवार को इन पत्तों को हनुमान जी को अर्पित करें, लेकिन उनके चरणों में नहीं, उनके मस्तक पर रखें या इन पीपल के पत्तों को पीले धागे में, लाल धागे में बांध करके इनकी एक माला बना लें और हनुमान जी के गले में पहना दें। ऐसा मंगलवार को आप करें संध्या काल को, और ऐसा लगभग मुझे लगता है कि तीन मंगलवार अगर आप करें तो आपको कर्ज से मुक्ति प्राप्त कर पाना थोड़ा आसान होगा, आपको कर्ज से सरलता से मुक्ति मिल पाएगी। सिंदूर का तीसरा चमत्कारी प्रयोग। सिंदूर की बात जब भी होती है तो सबसे पहली जो चीज दिमाग में आती है वो है मैरिटल लाइफ, यानी कि दाम्पत्य जीवन। वैसे तो शास्त्र कहता है कि महिलाएं सिंदूर लगाती हैं पवित्र भाव से और पति के कल्याण की प्रार्थना करती हैं, या पति उन्हें सिंदूर लगाते हैं, उन्हें खुशियां देने का वचन देते हैं, तो ऐसी स्थिति में सिंदूर उन दोनों की बॉन्डिंग को मजबूत करता है। लेकिन अगर दाम्पत्य जीवन में दिक्कत है, दाम्पत्य जीवन में एडजस्टमेंट नहीं हो पा रहा है, तो सिंदूर का प्रयोग कैसे किया जाएगा? महिलाओं के लिए यह प्रयोग है, रोज सवेरे स्नान के बाद मां गौरी को सिंदूर अर्पित करें। मां गौरी माने मां पार्वती को। एक चुटकी सिंदूर महिलाएं लेंगी, मां पार्वती के मस्तक पर लगा देंगी। इसके बाद फिर वही सिंदूर चुटकी भर लेकर के अपने आप को लगाएंगी। ऐसा रोज सुबह करिए स्नान करने के बाद, और सुखद दाम्पत्य जीवन के लिए प्रार्थना करिए। ये प्रयोग केवल महिलाएं अगर नियमित रूप से करें तो उनके वैवाहिक जीवन की मुश्किलें दूर हो जाएंगी। देखिए, सिंदूर लगाना फैशन नहीं है कि आप उसको नेग्लेक्ट कर दीजिए। ये एक संस्कार है, इसके पीछे के तर्क हैं, विज्ञान है और इसके पीछे की आध्यात्मिक ऊर्जा भी है। इसलिए जहां तक संभव हो, बहुत कोई बात हो तो बात अलग है, अन्यथा कोशिश यही करिए कि अगर आप विवाहिता हैं तो सिंदूर जरूर लगाइए, और जिस तरीके से मैंने आपको बताया उस तरीके से अगर आप सिंदूर लगाएं तो बहुत ही अच्छा होगा।